आज हम तीन स्पून ऑयल डाल के ही ये चिवड़ा बनाएंगे, बहुत अच्छा और टेस्टी बनेगा। आपने पौवा का चिवड़ा बहुत खाया है, लेकिन आज मैं तीन स्पून ऑयल डाल के ही बनाऊंगी। कोई डाइट करता है तो उसको फ्राई किया हुआ नहीं चलता है, कभी किसी को फ्राई किया हुआ डॉक्टर ने ना बोला हो तो ये चिवड़ा वो खा सकते हैं। बहुत ही अच्छा और टेस्टी बनेगा, बहुत ही कम ऑयल लगेगा। तो आप वीडियो पूरा स्किप किए बिना देखना। Yummycook में स्वागत है, मैं हूँ छाया। वीडियो स्टार्ट करते हैं, पूरा एंड तक देखना। यहाँ पे मैंने नायलॉन पौवा ले लिया है, उसको मैं पहले सेक लूँगी। तो यहाँ पे एक कढ़ाई ले ली है, उसको सिकाई कर देंगे। तो धीरे आंच पे उसको सेकेंगे और इसको चलाते रहेंगे, बीच बीच में चलाते रहेंगे ताकि एकदम बढ़िया से ये सीख जाएगा। उसके बाद बहुत ही क्रिस्पी बनेगा और बहुत ही टेस्टी बनेगा। अगर आपको ये चिवड़ा बनाना है तो आप घर पे कभी भी खाना है, चाय के साथ खाना है तो खा सकते हो। अगर आप ट्रैवलिंग करने जाते हो तो वहाँ पे भी कैरी करके ले जा सकते हो। और दिवाली के टाइम अगर आपको नाश्ता बनाना है तो ये पौवा का चिवड़ा आप बना सकते हो। अभी मैं चेक करूँगी तो यहाँ पे थोड़ा सा कच्चा है, वापस हम इसको धीरे आंच पे पकाएंगे। तो इसको धीरे आंच पे हमको पकाना है, बहुत फास्ट फ्लेम नहीं करनी है, तो एकदम क्रिस्पी बनेगा। अभी ये अच्छे से पक गया है, आप देख सकते हो एकदम बढ़िया से चूरा हो रहा है। तो ये एकदम बढ़िया से रेडी है। अभी वही कढ़ाई में मैं यहाँ पे तीन स्पून ऑयल ले लूँगी। तो यहाँ पे ऑयल मैंने तीन ही स्पून लिया है। उसके बाद यहाँ पे मैंने हरी मिर्ची ली तीन और कड़ी पत्ता डाल दिया है। इसको थोड़ी देर के लिए पकाएंगे हम ताकि एकदम बढ़िया सा टेस्ट आएगा। उसके बाद इसके अंदर हम मूंगफली डाल देंगे। तो थोड़ा सा मैंने मूंगफली डाल लिया है, ये आप आपके हिसाब से डाल सकते हो, कम ज़्यादा। उसके बाद मैंने थोड़ा सा काजू ले लिया है, थोड़ा सा मैंने बादाम ले लिया है। उसके बाद इसको वापस हम चलाएंगे तो इसको हम फ्राई करेंगे। थोड़ा क्रिस्पी होगा तो बहुत ही अच्छा लगेगा चिवड़े में। तो मैंने ये भी अच्छे से पका दिया है। उसके बाद इसके अंदर हम थोड़ा सा डालिया डालेंगे। तो यहाँ पे मैं डालिया भी डाल दूँगी, उसको भी हम वापस पकाएंगे। और उसके साथ मैं थोड़ा सा कोपरा सूखा वाला आता है वो डालूँगी। ये ऑप्शनल है, अगर आपको नहीं डालना है तो नहीं डालोगे तो भी चलेगा, लेकिन चिवड़ा में बहुत अच्छा टेस्ट आता है तो इसीलिए मैंने इसके अंदर ऐड कर दूँगी। तो थोड़ा सा मैं डाल दूँगी और उसके बाद हम इसको अच्छे से सेक लेंगे। तो इसको भी अच्छे से सेकेंगे तो थोड़ा क्रिस्पी रहेगा तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। तो इसको मैंने अच्छे से पका दिया है। उसके बाद इसके सूखा मसाला कर देंगे। तो यहाँ पे मैंने थोड़ी सी हल्दी ले ली है, उसके साथ हम थोड़ा सा नमक डाल देंगे, थोड़ी सी लाल मिर्ची डाल देंगे, थोड़ी सी पीसी हुई शक्कर डाल देंगे और थोड़ा सा हम चाट मसाला डालेंगे। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा, तो आप ज़रूर से ऐड करना। और ये सारा हम मिक्स कर देंगे और तुरंत ही हम इसके अंदर पौवा डाल देंगे। तो मैं पौवा सारा डाल दूँगी, थोड़ा सा मेरे से नीचे से गिर गया।
कोई नहीं बात, ये तो होता ही है। तो मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर दूँगी। तो एकदम बढ़िया और टेस्टी अगर आपको पौवा का चिवड़ा बनाना है तो ऐसे ही बनाओगे तो बहुत ही अच्छा लगेगा। और घर में किसी को डाइट करना है या तो किसी को तेल वाला नहीं खाना है तो आप ये आराम से बना के खिला सकते हो। फ्रेंड्स, अगर आप मेरी चैनल पे नहीं हो और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को क्लिक करना ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास आती रहेगी। और हाँ, मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करना, कमेंट करना और फ्रेंड के साथ शेयर कर देना। ऐसा ही नया वीडियो मैं दिवाली के लिए लेके आऊँगी आपके पास, तो एक लाइक तो बनती है फ्रेंड्स। अभी इसको अच्छे से मैंने मिक्स कर दिया, सभी मसाला एकदम बढ़िया से मिक्स हो गया है। आप देख सकते हो एकदम बढ़िया से कलर आया है और खाने में तो इतना टेस्टी और यम्मी बनेगा। आप भी ज़रूर से एक बार ट्राई करना। इसको मैं सर्व कर दूँगी। तो यहाँ पे मैं एक प्लेट ले लूँगी, उसके अंदर सर्व कर देंगे। तो लुक वाइज बहुत अच्छा है, खाने में इतना टेस्टी है। ये चिवड़ा कौन कौन बनाता है वो भी कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो। तो आप देख सकते हो बहुत ही अच्छे से मैंने ये चिवड़ा बना के रेडी कर दिया है। फ्रेंड्स, अगर आपको दिवाली में कोई ऐसा नाश्ता बनाना है, यूनिक बनाना है, नया बनाना है, तो आपने मेरी चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को क्लिक करना ताकि सारा नए वीडियो जो आएंगे उसकी नोटिफिकेशन आपके पास आती रहेगी। और हाँ, अगर वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करके ही जाना फ्रेंड्स। तो लुक वाइज यम्मी टेस्टी ऐसा हमारा ये पौवा का चिवड़ा रेडी हो गया है। Thank you for watching, bye bye, take care.